गुर का सेवन सर्दियों में हर कोई करता है, इसकी तासीर गरम होने के कारण इसका सेवन इन दिनों और भी ज्यादा बढ़ जाता है, गुर खाने के कई फाइदे होते हैं यहां हम आपको बताएंगे उन फाइदों के बारे में सर्दी खासी और जुकॉम से बचाए, गुर की तासीर गरम होती है, इसलिए सर्दी के दिनों में इसका सेवन आपको गरमाहत देने में बेहत कारग होता है, सर्दी में गुर का प्रति दिन सेवन आपको सर्दी, खांसी और से भी बचाता है, और आपको सेहत मंद रखने में मदद करता है रक्त संचार बाए सर्दियों में रक्त संचार कम हो जाता है लेकिन गुर का नियमित सेवन करना रक्त संचार को बहतर बनाए रखने में मदद करता है साथ ही रक्त चाप की समस्याओं में भी फायदे मंद है इसके साथ ही मुंफली के साथ इसका सेवन रक्त को बढ़ाने में आपकी मदद करता है बचाए फेफडों और गले के संक्रमन से सर्दियों में फेफडों में और गले में इंफेक्शन होना आम होता है लेकिन ये कही ना कही आपको तकलीफ भी पहुंचाता है अगर आप इसका सेवन नियता में तरूच से करेंगे तो आप इनक खाने के बाद थोड़ा सा गुर खाना आपके पाचन को और भी बहतर बनाता है और आपको कई पेट की समस्याओं से निजात दिलाता है इसलिए भारत में खाना खाने के बाद थोड़ा सा गुर खाने का चलन है दूर करे थकान को गुर मेंगनीशियम का एक बेहितरीन स्रो इसमें प्रचर मात्रा में मेंगनीशियम पाया जाता है। गुर खाने से मांस्पेशियों, नसों और रक्तवाहिकाओं को थकान से राहत मिलती है। और खून की कमी दूर करने में भी यह बेहद मददगार साबित होता है। ज्यादा थकान या कमजोरी महसूस हो तो थोड़ा सा गुर खाले, इससे एनरजी लेवल बढ़ता है। अस्थमा रोगियों के लिए फायदे मंद। सर्दियों में अस्थमा के रोगियों के लिए बहुत परेशानी खड़ी हो जाती हैं। सर्दी में गुर और काले तिल के लड़ू अस्थमा रोगियों के लिए फायदे पूर में आयरन खूद मातरा में होता है, अनीमिया के मरीज खासतोर पर महिलाओं के लिए यह बहुत फायदेमंद है, यह खून साफ करता है और जब आपका खून साफ होता नहीं तो साड़ी तवचा संबंधी समस्याईं खत्म हो जाती, जी, ससे स्कीन से जुड़ी यह पाचन क्रिया के लिए अच्छा होता है, आपको पता ही है, इसके साथ जिन्हें एसिडिटी की परेशानी है, वे रोजाना दोपेहर और रात को खाने के बाद थोड़ा सा गुर खाएं, इससे खून साफ होता है और मेटाबॉलिजन ठीक रहता है, जिससे गैस या इसकी समस्या खत्म हो जाएगी, बलड प्रेश को नियंतरित रखे, उर में अधिक मात्रा में पोटेशियम पाया जाता है, जो बलड प्रेश को कंट्रोल रखने में सहायता करता है, तो अगर आपको बलड प्रेश की बिमारी हैं, तो आप इसका सेवन करके इसे नियंतरित रख सकते हैं। उर्की चाय उर्की चाय पीने में जितनी स्वादिश्ट होती हैं उतनी ही हमारी सेहत के लिए फायदे मंद होती हैं। अगर आप सर्दियों में इसकी चाय का सेवन करेंगे तो आपको कई फायदे होंगे। बेल आइकॉन जरूर दबाएं ताके आप हाश्मी.com की हेल्थ संबंधी जानकारियों की वीडियो सबसे पहले देख पाएं।